Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Shaz Ki Duniya. So आज मैं बनाने जा रही हूँ katlis. I don't know आपकी लैंग्वेज में क्या कहते हैं, बट ये एक nonveg snack है। और स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए and hit the bell icon. So let's begin. मैंने यहाँ पर वन के जी मटन लिया है और उस मटन को काट के अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल के गलने के लिए रख दिया है। देखिए अभी गला नहीं है। और उस मटन में मैं ऐड करने वाली हूँ one spoon red chilli powder, थोड़ी सी हरी मिर्च या फिर आधी, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा धनिया एंड वन स्पून हल्दी। ये सब मैंने मटन में ऐड करना है जो गल रहा है। उसके बाद यहाँ पर मैंने सेवन पोटैटोज़ लिए हैं। इस पोटैटोज़ को अच्छे से छीलकर उबालने रख दीजिए। सो नेक्स्ट मैंने लिया है थोड़े से फुटाने, उसको फुटाने को पीस लीजिए। और देखिए यहाँ पर मेरा मटन गल चुका है और आप अच्छे से यहाँ पर चेक करना है कि सच में अच्छे से गल चुका है नहीं। अगर नहीं गला है तो और थोड़ी देर पकाना है। इस मटन को मैं मिक्सर में डालकर पीस रही हूँ और अच्छे से ग्राइंड कर लेना है ताकि कुछ भी पीसेस ना रहे, पूरी तरह सॉफ्ट और अच्छे से पीसा जाए। देखिए यहाँ पर मैंने मटन पीस लिया है, पूरी तरह ग्राइंड हो चुका है। अब मैं इसमें जो फुटाने का पाउडर जो रेडी किया था वो इसमें ऐड करूँगी और इसमें मिलाना है अच्छे से। सो, यहाँ पर इस पाउडर को मटन में मिला लीजिए। देखिए इस तरह अच्छे से मिलाना है। तो उसके बाद जो पोटैटोस उबालने के लिए रखे हैं उसे मैंने अच्छे से मैश कर लिया और यहाँ पर थोड़ी सी प्याज काट कर रख ली। ये प्याज किस लिए यूज़ होगी मैं आपको जल्द बताऊंगी। देखिए सो इस प्याज में थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा पुदीना ऐड कर सकते हैं, ऑप्शनल है बट नमक ऑप्शनल नहीं है, लेकिन पुदीना ऑप्शनल है। ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। तो नेक्स्ट स्टेप, मैंने यहाँ पर जो मैश्ड पोटैटोज़ लिए हैं, जो मटन ग्राइंड किया वो मटन और कटी हुई प्याज जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले मिक्स की, और एक हाफ ग्लास पानी ले लीजिए। यहाँ पर मैं पिसा हुआ मटन अपने हाथ में ले रही हूँ और उसमें थोड़ी सी प्याज ऐड कीजिए स्टफिंग के लिए और इस तरह उसे मूछिए जिस तरह मैं कर रही हूँ। देखिए इस तरह कवर करना है।
जैसे आप शामी बनाते हैं उसी तरह इसे भी कवर करना है। अगर आपको कम पड़ रहा है तो इसमें थोड़ा और मटन लेकर इसमें ऐड करके कवर कर सकते हैं और इसे राउंड शेप में बना लेना है। देखिए इस तरह, जिस तरह मैं बना रही हूँ। देखिए यहाँ पर मेरा एक शामी रेडी हो चुका है। देखिए अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप होगा। यहाँ पर मैं अपने हाथ पर थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी अपनी हथेली पर, क्योंकि इस पर मैं अपनी हथेली पर जो मैश्ड आलू है वो रखने वाली हूँ। ये आलू अपनी हथेली पर चिपके ना, इसलिए हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना कंपलसरी है। अगर आप पानी ऐड नहीं करेंगे तो अपने हथेली पर आलू चिपक जाएगा और अच्छे से नहीं बनेगा। देखिए जो मैंने शामी बनाई है वो आलू पर इस पर रख कर इसे कवर कर रही हूँ। देखिए इस तरह। अगर आपको और ऐड थोड़ा सा मैश्ड पोटैटो ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हैं। देखिए इस तरह कवर करने के लिए। देखिए मैंने पूरी अच्छे से हर तरफ से कवर कर लिया है अपनी शामी को मैं आलू से। देखिए इस तरह ये तो रेडी है। मैंने एक मैंने एक रेडी कर लिया है। बिल्कुल सेम प्रोसीजर में मैं बाकी के katlis रेडी करूँगी। देखिए इस तरह। देखिए मैंने यहाँ पर अपने सारे katlis बनाकर रेडी कर दिए हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप और फाइनल स्टेप की तरफ, वो है फ्राइंग। फ्राइंग करने से पहले मैंने यहाँ पर दो अंडे लिए हैं। दो अंडे ले सकते हैं क्योंकि दो अंडे मिनिमम है। अगर आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, लेकिन जितने मैंने बनाए हैं उसके हिसाब से तो काफ़ी है। सो, मैं इन दो अंडों को लेकर अच्छे से हल कर लूँगी।
ओप्स, फिर से हो गया। मेरे ये हमेशा गिरता है मुझसे जब भी मैं अंडा ब्रेक करती हूँ। I hope ये ना गिरे। ओह thank God ये नहीं गिरा। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, सॉल्ट अब टेस्ट के लिए, और इसे अच्छे से हल कर लीजिए। हल करके ये रेडी रख लीजिए। नेक्स्ट हम चलते हैं उसके बाद फ्राइंग की तरफ। फ्राइंग के लिए मैंने यहाँ पर एक तवा लिया है, उसमें तेल डालकर गरम कर लीजिए और उसमें जो मैंने katlis बनाए हैं उस katlis को जो हमने अंडा रखा है उस अंडे में इस तरह डिप कीजिए, जिस तरह मैं कर रही हूँ। देखिए इस तरह डिप करके आप इसे फ्राई करें और याद रखिए ये डीप फ्राई होना चाहिए। देखिए मेरे katlis डीप फ्राई हो रही है और क्रिस्पी होंगे। अगर आप अंडे का यूज़ करेंगे तो ये क्रिस्पी बनेंगे, इसलिए मैंने अंडे का इस्तेमाल किया है। देखिए, और अच्छे और इसे अच्छे से तलने रख दीजिए और ये ब्राउन कलर के होने चाहिए। देखिए जिस तरह मेरे फ्राई हो रहे हैं इस तरह, देखिए कितने अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसे एक एक करके निकाल लेंगे। देखिए मेरे katlis रेडी हो चुके हैं। देखिए इसे जलाइएगा मत, बहुत अच्छे से फ्राई करना है और डीप ऑयल में फ्राई करना है ताकि ये क्रिस्पी और अच्छे से बने। गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा पुदीना ऐड कर लीजिए, सो ये प्रेजेंटेशन में अच्छा लगेगा। देखिए मेरे katlis रेडी हो चुके हैं। ये रेसिपी मैंने अपनी अम्मी से सीखी है, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाती है और मैंने भी आज पहली बार नॉनवेज को टच करके ये रेसिपी ट्राई की है। सो गाइस, आपको ये रेसिपी कैसी लगी? अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट it down और आप अपने घर में भी ट्राई कीजिए और मुझे टैग Instagram पर सेंड कीजिए और टैग करना मत भूलिए शाज़ की। सो गाइस, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और subscribe करना मत भूलिए। Thank you everyone.